हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर Tanuja kumari आप सभी का स्वागत अपने यूट्यूब चैनल में करती हूँ। आज मैं आप लोगों से CHANDRAGUPTA MAURYA के विषय में बात करूँगी। जैसा कि हम जानते हैं कि मौर्य साम्राज्य का प्राचीन भारतीय इतिहास में महत्वपूर्ण स्थान है और यहाँ पे ये कहना गलत नहीं होगा कि भारत में पहला कोई साम्राज्य यदि रहा है तो वो मौर्य साम्राज्य ही रहा था तथा इसकी अपनी विशेषता रही थी कि किस प्रकार से इसने भारत में अपना विस्तार किया और इसके जितने भी शासक रहे थे उनके द्वारा भारत में एक प्रशासनिक प्रणाली की नींव भी डाली गई थी, जिसने आगे चल करके भारत के राजनीतिक तथा प्रशासनिक जो पद्धति रही है उसे सुदृढ़ करने का कार्य भी किया था। CHANDRAGUPTA MAURYA भारतीय इतिहास में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है क्योंकि इसे हम भारत के पहले सम्राट के रूप में भी जानते हैं। CHANDRAGUPTA MAURYA के शासनकाल की विशेषता रही थी कि इसी के अधीन भारत में केंद्रीकृत प्रशासनिक प्रणाली का अनुसरण किया गया था, जिसे आज तक हम कह सकते हैं कि भारत में उसी के अनुसार बहुत सारे विशेषताएँ जो हैं अभी भी भारत के प्रशासनिक प्रणाली में हमें देखने को मिलती है। CHANDRAGUPTA MAURYA ने किस प्रकार से अपना साम्राज्य विस्तार किया था तथा उसने भारत में पहला साम्राज्य का स्थापना किया था, उसके विषय में मैं आप लोगों से आज के इस वीडियो में चर्चा करूँगी। मौर्य साम्राज्य के विषय में यदि हम बात करें या CHANDRAGUPTA MAURYA के संदर्भ में, तो हम ये देखते हैं कि इसके संदर्भ में ऐतिहासिक स्रोत प्रचुर मात्रा में उपलब्ध हैं। यहाँ पे यदि हम ये कहें कि यहाँ ब्राह्मण ग्रंथ, बौद्ध ग्रंथ और जैन ग्रंथ भी जो हैं उनके द्वारा हमें CHANDRAGUPTA MAURYA तथा मौर्य साम्राज्य के विषय में महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त होती हैं। यदि सर्वप्रथम हम ब्राह्मण ग्रंथ के विषय में बात करें तो इसमें हम देखते हैं कि विष्णु पुराण से हमें CHANDRAGUPTA MAURYA के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी उपलब्ध होती है। ठीक इसी प्रकार से बौद्ध ग्रंथ से भी हमें CHANDRAGUPTA MAURYA के विषय में महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त होती हैं, जिनमें मुख्यतः दीपवंश, महावंश, मिलिंदपनो, आर्य मंजू श्रीमूल कल्प रहे हैं। जैन ग्रंथ से भी हमें CHANDRAGUPTA MAURYA के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी उपलब्ध होती है, जैसे कि हेमचंद्र द्वारा लिखित परिशिष्ट पर्वन, भद्रबाहु द्वारा लिखित कल्पसूत्र तथा हरिषेण द्वारा लिखित बृहत कथा कोश। इनसे हमें CHANDRAGUPTA MAURYA के विषय में उसके प्रशासनिक प्रणाली तथा उसके जो प्रारंभिक जीवन रही थी उसके संदर्भ में हमें महत्वपूर्ण जानकारी उपलब्ध होती है।
और ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ इन्हीं ग्रंथों से, बल्कि जितने अन्य साहित्यिक ग्रंथ रहे हैं, जैसे कि कौटिल्य द्वारा लिखित अर्थशास्त्र, विशाख दत्त द्वारा लिखित मुद्रा राक्षस, सोमदेव द्वारा लिखित कथा सरित सागर, पतंजलि की महाभाष्य और कलहन की राजतरंगिणी। इन्हें, इनसे भी हमें चंद्रगुप्त मौर्य के विषय में तथा मौर्य वंश के विषय में महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त होती हैं। इसके अलावा जो विदेशी वृत्तांत हैं, जैसे कि नियार्कस, एरियन, स्ट्रेबो, प्लीनी और मेगस्थनीज द्वारा लिखित इंडिका, इनसे भी हमें चंद्रगुप्त मौर्य के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है। यदि यहाँ पे पुरातात्विक स्रोतों के विषय में यदि हम बात करें तो इनमें अशोक के अभिलेख, रुद्रदमन का गिरनार अभिलेख और नागार्जुनी गुहा अभिलेख से हमें महत्वपूर्ण जानकारी चंद्रगुप्त मौर्य के विषय में प्राप्त होती है। तो इस प्रकार से हम यहाँ पे देख सकते हैं कि हमें चंद्रगुप्त के विषय में जितनी भी जानकारियाँ प्राप्त होती हैं इन ऐतिहासिक स्रोतों पे से, उसके आधार पे हम ये कह सकते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य जो था वह उस समय भारत में सबसे शक्तिशाली शासक रहा था, जिसके पश्चात अन्य जितने भी शासक आए मौर्य वंश के, उनमें अशोक जो था वह महत्वपूर्ण स्थान रखता है। जैसे कि हम जानते हैं कि जो ये नागार्जुनी गुहा लेख है, इसमें मौर्य नरेश देवनाम प्रिय दशरथ का उल्लेख किया गया है और इसका जो है इसे जोड़ा जाता है चंद्रगुप्त मौर्य के साथ में। अब आगे यदि हम चंद्रगुप्त मौर्य के विषय में चर्चा करते हैं तो हम ये देखते हैं कि इसका जो शासन काल रहा था वो 322 से 298 बीसी का रहा था। नंद वंश इसके पहले जो है भारत पे शासन कर रहा था और नंद वंश का जो अंतिम शासक था धनानंद, इसको पराजित करते हुए चंद्रगुप्त मौर्य जो है वह भारत की राजगद्दी पर आसीन हुआ था। अब यहाँ पे यदि हम चंद्रगुप्त मौर्य के प्रारंभिक जीवन के विषय में बात करें तो इसके संदर्भ में हमें काफी मतभेद इतिहासकारों के मध्य दिखता है। जैसा कि यहाँ पे यदि हम बात करें कि चंद्रगुप्त मौर्य किस जाति से आता था, तो यहाँ पे रोमिला थापर जो हैं सुप्रसिद्ध इतिहासकार, उनका यह मानना है कि जो चंद्रगुप्त मौर्य था वह वैश्य जाति का रहा था। तथा यहाँ पे यदि हम पारसिक के विषय में बात करें तो जो स्पूनर महोदय हैं उनका यह कहना है कि चंद्रगुप्त मौर्य जो है वह पारसिक था और स्पूनर का मत का आधार जो रहा है वह यह था कि चंद्र चंद्रगुप्त कालीन भारत एवं फारस की कतिपय सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक प्रथाओं का जो है साम्य होना। तो इसी के कारण जो है स्पूनर महोदय ने जोड़ा है, क्योंकि बहुत सारी समानताएँ दिखती हैं, इस वजह से इन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को पारसिक माना है।
यहाँ पे दूसरा जो मत हमारे समक्ष आता है वह यह है कि विष्णु पुराण के अनुसार ये कहा गया है कि चंद्रगुप्त मौर्य जो है वह शूद्र जाति से आता था। तो यहाँ पे हम ये देख सकते हैं कि इतिहासकारों के मध्य जो है और साहित्यिक स्रोतों के आधार पे अलग अलग जाति जो है वह बताया गया है चंद्रगुप्त मौर्य के विषय में और आज तक इसके विषय में कोई भी हमें जानकारी स्पष्ट तौर पे नहीं प्राप्त हुई है कि आखिर में वो किस जाति से आता था। चंद्रगुप्त मौर्य की जाति को लेकर के अन्य जो तथ्य हैं वो भी हमारे समक्ष आते हैं। यदि उनकी हम चर्चा और अधिक करें तो हम ये देखते हैं कि मुद्रा राक्षस के जो टीकाकार हैं ढूंढीराज, उनके द्वारा कहा गया है कि सवार्थ सिद्धि नामक क्षत्रिय की शूद्र पत्नी मूरा का पुत्र चंद्रगुप्त मौर्य था। वहीं दूसरी ओर हम देखते हैं कि अर्थशास्त्र तथा जैन साहित्य पुनाश्रय कथा कोश में चंद्रगुप्त मौर्य को क्षत्रिय बताया गया है तथा विदेशी वृत्तांत जो रहे हैं कर्टियस का, प्लूटार्क और जस्टिन, इनके द्वारा चंद्रगुप्त मौर्य को निर्धन कुल या हम्बल ओरिजिन का बताया गया है। तो यहाँ पे लगातार हम देखते हैं कि हमारे समक्ष जो है उसकी जाति को लेकर के तथा वो किस प्रकार के परिवार से आता था इसको लेकर के विवाद है जो कि आज तक बना हुआ है। अब यहाँ पे अगर एग्जाम के कॉन्टेक्स्ट में या कंपटीशन के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो यहाँ पे इससे रिलेटेड हमेशा क्वेश्चन होता है कि जो मुद्रा राक्षस है उसके टीकाकार का नाम क्या है, इससे रिलेटेड जो है क्वेश्चन ये पूछा जाता है। तथा यहाँ पे ये भी है कि जो आपका अर्थशास्त्र के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य को किस जाति का माना गया है, इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन होता है, तो इसका आंसर जो है यहाँ पे क्षत्रिय होगा। तथा जितने भी फॉरेनर्स हैं कर्टियस, प्लूटार्क और जस्टिन, इनके अनुसार निर्धन कुल को बिलोंग करता था चंद्रगुप्त मौर्य, इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके पहले मैंने आप लोगों से चर्चा किया है कि चंद्रगुप्त मौर्य के जो जाति को लेकर के विवाद है उसके संदर्भ में अब आगे जो है चंद्रगुप्त मौर्य का प्रारंभिक जीवन किस प्रकार का रहा था और कैसे वो शासक बना, यदि इसकी हम चर्चा करें तो हम यहाँ पे ये देखते हैं कि जो चंद्रगुप्त मौर्य था उसका भारत के जो राजनीतिक इतिहास है उसमें महत्वपूर्ण स्थान था तथा उसका जो शासनकाल था वो 322 से 298 बीसी का रहा था। अब यहाँ पे यदि हम बात करें मौर्य साम्राज्य की स्थापना के विषय में तो हम ये कह सकते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य जो है वह शासक बना था कौटिल्य के कारण, क्योंकि अगर चाणक्य या कौटिल्य नहीं होते तो शायद मौर्य वंश की स्थापना जो है वह संभव नहीं हो सकती थी। और क्योंकि चंद्रगुप्त में जितने भी गुण हो सकते हैं वीरता के तथा एक कुशल योद्धा के, वो सभी उसमें विद्यमान थे और इसी को देखते हुए जो है कौटिल्य ने चंद्रगुप्त मौर्य को प्रशिक्षण भी दिया था और शासक बनने में उसकी मदद भी की थी। यदि चंद्रगुप्त मौर्य के विषय में हम बात करें तो माना यह जाता है बौद्ध ग्रंथों के अनुसार कि चंद्रगुप्त के पिता जो थे वो मौर्य नगर के प्रमुख थे और वो अपनी माता के गर्भ में जब था उसी समय उसके पिता की मृत्यु हो गई थी और लगातार उस समय क्योंकि जो है सीमांत युद्ध हो रहा था उसी में उसके पिता की मृत्यु भी हुई थी और सुरक्षा हेतु जो है उसकी माता के जो भाई थे उन्होंने उसे पाटलिपुत्र पहुँचा दिया था। उस समय वो अपनी माता के गर्भ में था और यहीं पे जो है चाणक्य की हम कह सकते हैं कि यहाँ पे भूमिका ये रही थी कि जब उसकी पैदाइश हुई और उसके बाद जो है उसके गुणों को देखते हुए उसे शासक बनने में जो है उसका निर्माण किया या किस प्रकार से उसे आगे बढ़ाते हुए साम्राज्य का निर्माण किया जाए, इसमें हम अहम भूमिका कौटिल्य की देखते हैं। जब CHANDRAGUPTA MAURYA का जन्म हुआ था तो जन्म के साथ ही उसे एक गोपालक को समर्पित कर दिया गया था और गोपालक के यहाँ जब वह बड़ा हुआ उसके पश्चात उसे एक शिकारी को बेच दिया गया था। शिकारी के यहाँ ही CHANDRAGUPTA MAURYA बड़ा हुआ और वहीं पर पशुओं की देखभाल किया करता था। एक दिन जब वो राजकीलम नामक खेल खेल रहा था, उस समय चाणक्य वहाँ से गुजर रहे थे और क्योंकि CHANDRAGUPTA MAURYA वहाँ पे बाकी जितने भी बच्चे थे उसको जो है निर्देश देने का काम कर रहा था, तो उस समय चाणक्य को जो गुण एक सम्राट में होने चाहिए वह उसमें दिखा था और इसी कारण जो है चाणक्य उसे अपने साथ तक्षशिला ले गया, जहाँ पर छह सात साल रखते हुए वहाँ पे तक्षशिला में उसे प्रशिक्षण दिया गया। तक्षशिला जो है उस समय विद्या का सबसे प्रमुख केंद्र रहा था और यहाँ पे प्रशिक्षण के बाद हम कह सकते हैं कि CHANDRAGUPTA MAURYA जो है वह शासक बनने के लिए बिल्कुल तैयार हो गया था। यहाँ पे यदि हम बात करें राजकीलम के विषय में तो यह एक खेल था जिसमें जो एक बच्चा था होता था वो एक टीले पे खड़ा हो जाता था और बाकी बच्चे नीचे होते थे और जो बच्चा टीले पे खड़ा होता था वो अपने आप को राजा की तरह वहाँ पे प्रस्तुत करता था, जो कि निर्देश देने का कार्य अन्य बच्चों को करता था। और इसी जो यहाँ पे राजकीलम के समय ही जितने गुण हो सकते हैं सम्राट का वो उसमें चाणक्य में दिखा, चाणक्य को उसमें दिखा, और जिसके पश्चात वो अपने साथ उसे तक्षशिला ले गया था। अब यहाँ पे जितने भी हम बात करते हैं ग्रंथों के विषय में या जो साहित्यिक स्रोत रहे हैं, तो यहाँ पे हमें अलग-अलग जो है जानकारी प्राप्त होती है इनसे। जैसे दिव्यवदान में जो है अशोक को क्षत्रिय माना गया है, तो यहाँ पे एक अनुमान लगाया जाता है कि CHANDRAGUPTA MAURYA भी जो है वह भी क्षत्रिय ही रहा होगा। जैसे जस्टिन जो है, जस्टिन जो इतिहासकार रहे हैं, उनके द्वारा भी उसे एक उच्च कुल का माना गया है। मुद्रा राक्षस के अनुसार CHANDRAGUPTA MAURYA को मौर्य पुत्र और नंदानवन्य कहा गया है। ठीक इसी प्रकार हम देखते हैं कि विष्णु पुराण के जो भाष्यकार हैं उन्होंने लिखा है कि CHANDRAGUPTA MAURYA जो है वह नंद और मूरा का संतान था। वहीं दूसरी ओर महापरिनिर्वाण सुत्त से हमें जानकारी मिलती है कि मौर्य जो थे वो क्षत्रिय थे और पिपलीवहन नामक क्षेत्र में शासन किया करते थे। अब यहाँ पे ये जितने भी फैक्ट्स के विषय में यदि हम बात करें तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है, क्योंकि एग्जाम्स में लगातार इसके संदर्भ में क्वेश्चंस होते हैं। सबसे पहले तो ये कि जो है किसके प्रशिक्षण में CHANDRAGUPTA MAURYA जो है शासक बना था, तो इसका आंसर यहाँ पे कौटिल्य होगा, जिसे हम चाणक्य के नाम से भी जानते हैं।
दूसरा जो क्वेश्चन हमेशा होता है एग्जाम में वो ये होता है कि कहाँ पे जो है चंद्रगुप्त मौर्य की जो है उसका जन्म हुआ था, तो इसका आंसर यहाँ पे पाटलिपुत्र होगा। थर्डली यहाँ पे हम ये देखते हैं कि कौन सा जो गेम है या खेल खेलते हुए चाणक्य ने देखा था चंद्रगुप्त मौर्य को, जिसके पश्चात जो है वो उसके साथ अपने साथ उसे प्रशिक्षण के लिए ले गया था। तो ये खेल जो था उसका नाम राजकीलम है। तथा यहाँ पे इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य को प्रशिक्षण कौटिल्य के द्वारा कहाँ पे दी गई थी, तो इसका आंसर यहाँ पे तक्षशिला होगा। यहाँ पे ये भी हम जानते हैं कि जो उस समय में जो बालक के गुणों को देखने का जो चाणक्य ने अनुमान लगाया था, उसके पश्चात उसने शिकारी को एक हजार कर्षापन देकर चंद्रगुप्त को खरीद लिया था। तो यहाँ पे जो है शिकारी से चाणक्य ने उसे खरीदा था और जिसके पश्चात कितना मूल्य देते हुए, तो एक हजार कर्षापन देते हुए जो है चंद्रगुप्त मौर्य को खरीदा गया था। कर्षापन जो है उस समय जो चलने वाली जो मुद्रा थी उसका नाम है। और यहाँ पे आगे जितने भी रिलेटेड क्वेश्चंस पूछा जाता है कि कौन-कौन से इतिहास या हम कह सकते हैं साहित्य से हमें कौन सी जानकारी प्राप्त होती है, तो यहाँ पे इसकी चर्चा मैं आप लोगों से ऑलरेडी यहाँ पे कर चुकी हूँ। अब यहाँ पे जब हम बात करते हैं आगे चंद्रगुप्त मौर्य के विषय में, तो यहाँ पे आगे आप लोगों से पहले जो मैं चर्चा कर चुकी हूँ कि चंद्रगुप्त मौर्य का प्रारंभिक जीवन किस प्रकार का रहा था। अब आगे जब इस चर्चा को हम आगे बढ़ाते हैं तो हम ये देखते हैं कि कौन से उद्देश्य के लिए चाणक्य ने चंद्रगुप्त मौर्य को शासक के तौर पे तैयार किया था। तो दिव्यवदान के अनुसार हम देखते हैं कि चाणक्य ने दो उद्देश्यों की पूर्ति के लिए चंद्रगुप्त मौर्य को शासक बनाने का फैसला लिया था। पहला, यूनानी शासन से मुक्ति तथा दूसरा, नंद शासन का अंत। अब यहाँ पे यूनानी शासन से मुक्ति के विषय में यदि हम बात करें तो जैसा कि हम जानते हैं प्राचीन भारत में यूनानियों का जो है आक्रमण वो लगातार भारत में हो रहा था, स्पेशली सिकंदर के अधीन, और उसके जो क्षत्रप रहे थे वो जितने भी नॉर्थ वेस्टर्न जो क्षेत्र थे भारत के उस समय, वहाँ पे पूरा का पूरा अधिकार इन्हीं का हो गया था। और यहाँ जब मगध के क्षेत्र के विषय में बात करें और उसके आसपास के क्षेत्रों में, तो वहाँ नंद का जो है शासन वो कायम हो गया था। नंद शासकों के बारे में भी जाना जाता है कि ये बहुत ही अत्याचारी शासक रहे थे और क्योंकि चाणक्य का अपमान धनानंद के द्वारा किया गया था, ये दोनों ही उद्देश्यों की पूर्ति के लिए ही चाणक्य ने चंद्रगुप्त मौर्य को जो है शासक बनाने का फैसला लिया था। अब जब हम बात करते हैं कि साम्राज्य कोई भी उस समय था नहीं, चाणक्य कोई सम्राट था भी नहीं, और किस प्रकार से एक साम्राज्य का निर्माण किया जाए, ये सबसे बड़ा यहाँ प्रश्न चिन्ह उठता है। और इसके लिए जो पहला कदम उठाया गया था चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा, तो वो रहा था सेना का संगठन। क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं किसी भी साम्राज्य को स्थापित करने के लिए सेना का होना सबसे आवश्यक होता है। तो यहाँ पर सेना का संगठन करना पहला कदम रहा था या पहला कार्य रहा था चंद्रगुप्त मौर्य का चाणक्य के निर्देशन में।
और जब हम सेना के संगठन के विषय में बात करते हैं तो हम ये देखते हैं कि क्योंकि उस समय कोई भी धन या फिर राजकोष प्राप्त नहीं हुआ था CHANDRAGUPTA MAURYA को, जिसके आधार पर सेना का संगठन किया जा सके, तो ये बहुत बड़ा हम कह सकते हैं कठिनाई के तौर पे उभर करके आया था कि आखिर में सेना का संगठन किस प्रकार से किया जाए। और जब इसकी हम चर्चा करते हैं तो हम ये देखते हैं कि चंद्रगुप्त ने पहले पंजाब तथा सिंध को विदेशियों की दासता जो रही थी उससे मुक्त कराने का काम किया था। साथ ही साथ उसने इस कार्य के लिए एक विशाल सेना का संगठन किया था। अब यहाँ पे जैसा कि मैंने कहा कि सेना का संगठन आखिर में किस प्रकार से हो, तो हम यहाँ पे ये देखते हैं कि बुद्धि का हम कह सकते हैं कि ये प्रतीक माना जा सकता है कि जो परिस्थिति था उसके अनुसार ही सेना का संगठन किया गया। सेना को चोर, मलेच्छ, चोरगन, आटविक, शाखोपजीवी अंग से लिया गया था। तो यहाँ पे जिनको तैयार किया जा सकता था सैनिकों के तौर पे, उनको ही एक साथ एकत्रित करते हुए सेना का संगठन करने का प्रयास किया गया था। जस्टिन ने चंद्रगुप्त की सेना को डाकुओं का गिरोह भी कहा है। मुद्रा राक्षस तथा परिशिष्ट पर्वन से हमें पता चलता है कि चंद्रगुप्त को पर्वतक नामक एक हिमालय क्षेत्र के शासक जो रहे थे उनके द्वारा भी सेना के संगठन में मदद पहुंचाई गई थी। अब दूसरा जो प्रॉब्लम हम कह सकते हैं या हर्डल रहा था साम्राज्य के निर्माण में, वह था यूनानी, जैसा कि हम कह पहला भी बात कर चुके हैं यूनानी शासन का। तो दूसरा जो कार्य सबसे प्रमुख उठ करके आया था CHANDRAGUPTA MAURYA के समक्ष, वह था यूनानी शासन का उन्मूलन तथा पंजाब पर अधिकार। अब जब इसके विषय में हम बात करते हैं तो हम ये देखते हैं कि 325 बीसी में के लगभग ऊपरी सिंध के प्रमुख क्षत्रप फिलिप द्वितीय की हत्या कर दी गई थी। चंद्रगुप्त एक सेना एकत्रित करने के पश्चात अपने आप को शासक घोषित करना चाह रहा था तथा फिर सिकंदर के क्षत्रपों के विरुद्ध राष्ट्रीय युद्ध को छेड़ दिया था। बेबीलोन में 323 बीसी में उसकी मृत्यु हो जाने के पश्चात संपूर्ण साम्राज्य अक्षुण्ण नहीं रह सका था और उसका साम्राज्य दो क्षत्रपों के बीच में विभाजित हो गया था। 317 बीसी में पश्चिमी पंजाब का अंतिम यूनानी सेनानायक यूडेमस रहा था, जिसे भारत छोड़ने के लिए बाध्य किया गया था और इस प्रकार यूनानी शासन विलुप्त हो गया। और जो हम कह सकते हैं कि इसी के पश्चात संपूर्ण सिंध तथा पंजाब के प्रदेशों पर CHANDRAGUPTA MAURYA का अधिकार हो गया था। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट दो जो हम कह सकते हैं कि कार्य रहे थे CHANDRAGUPTA MAURYA का साम्राज्य निर्माण से पूर्व। पहला तो ये सेना का संगठन करना और दूसरा जो यूनानी शासन था उसका उन्मूलन पंजाब के क्षेत्र पे या उसके जितने भी हम कह सकते हैं कि रिलेटेड जितने भी नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंसेस रहे थे वहाँ से उसे मुक्त करना। और इसी के बाद ही संभव हो सकता था जो है साम्राज्य का निर्माण।
अब आगे यदि हम बात करें कि किस प्रकार से साम्राज्य का निर्माण हो पाया था तो जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि CHANDRAGUPTA MAURYA के द्वारा मौर्य वंश की जब स्थापना करने का प्रयास किया जा रहा था, उस समय नंद वंश का जो है शासन रहा था भारत में, और यदि भारत पे उस समय अधिकार करना था तो जो मगध का साम्राज्य रहा था उसका अंत करना बहुत ही आवश्यक था। तो यहाँ पे जो तीसरा कार्य किया गया था CHANDRAGUPTA MAURYA के द्वारा वह था मगध का विजय, और इसके लिए सबसे आवश्यक जो कार्य था वह था कि नंदों का उन्मूलन किया जाए। इसके पश्चात ही मौर्य वंश की स्थापना जो है वो संभव हो सकती थी। धनानंद जो है इसका सबसे अंतिम जो है शासक रहा था। जितने भी नंद शासक रहे थे वो बहुत शक्तिशाली नहीं थे और लोकप्रिय भी नहीं थे, जिस वजह से हम कह सकते हैं चाहे नहीं चाहे जो जनता रही थी उन्होंने भी CHANDRAGUPTA MAURYA का जो है उस समय में समर्थन ही किया था। धनानंद के द्वारा जो है चाणक्य का अपमान भी किया गया था, जिस वजह से चाणक्य उस समय चाह रहे थे कि जो है नंद वंश की वहां पे समाप्ति की जाए। परिशिष्ट पर्वन के अनुसार जो है नंद वंश का संपूर्ण साम्राज्य इस युद्ध में नष्ट हो गया था और इसके पश्चात ही हम देखते हैं कि जो पाटलिपुत्र है उसे घेर लिया गया था और उस पर अधिकार कर लिया गया था और आत्मसमर्पण के लिए बाध्य भी किया गया था। कहा यह जाता है कि चंद्रगुप्त ने नंद राज को जीवन दान दिया था और उसे इस बात की अनुमति दी थी कि वह अपने एक रथ में जितना सामान भरना चाहे और अपनी दो पत्नियों के साथ और पुत्री के साथ वो जो है साम्राज्य को छोड़ दे। बौद्ध ग्रंथ जो है मिलिंद पानो, उससे हमें यह जानकारी मिलती है कि मौर्य और नंद वंश के जो बीच में है युद्ध हुआ था और यह बताया जाता है कि नंदों का जो नायक रहा था या जो सेनापति रहा था उसका नाम भद्रशाल था और उसने युद्ध में शामिल भी हुआ था और युद्ध के पश्चात ही CHANDRAGUPTA MAURYA जो है नंदों को पराजित भी किया था। इस युद्ध में जीत के पश्चात मौर्य साम्राज्य के में जो है कलिंग, उस समय मैसूर, गंगा यमुना नदियों के जो क्षेत्र और पांच नदियों के भाग को साम्राज्य में मिला लिया गया था और एक तरह से संपूर्ण उत्तरी भारत का मालिक CHANDRAGUPTA MAURYA बन गया था। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन इससे रिलेटेड पूछे जाते हैं वो एक तो ये कि जो है लास्ट नंद शासक कौन था जिसके पश्चात जो है CHANDRAGUPTA MAURYA जिससे युद्ध किया था और जिसके पश्चात नंद वंश की जो है अंत भी हो गई थी, तो इसका आंसर यहाँ पे धनानंद होगा। इससे रिलेटेड हमेशा क्वेश्चंस होते हैं एग्जाम्स में। और यहाँ पर नेक्स्ट जो है कि कौन था सेनापति नंद शासकों का या धनानंद का, तो इसका आंसर यहाँ पे होगा भद्रशाल। इससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस होते हैं एग्जाम में। अब यहाँ पे आगे यदि हम बात करें कि आखिर में कौन से कार्य किए गए थे और अधिक CHANDRAGUPTA MAURYA के द्वारा, जिसके पश्चात हम कह सकते हैं कि मौर्य साम्राज्य की जो है स्थापना वह संभव हो पाई थी।
तो सबसे पहले जैसा कि हम जानते हैं कि साम्राज्य को स्थापित करने के लिए जिस प्रकार से सेना आवश्यक होता है, उसी प्रकार से धन भी उतना ही आवश्यक होता है, जिसके बिना कल्पना ही नहीं की जा सकती है कि साम्राज्य का निर्माण हो। और इसके लिए जो है धन प्राप्ति हेतु भी चंद्रगुप्त मौर्य ने प्रयास किया था। महावंश टीका से हमें यह ज्ञात होता है कि चाणक्य ने विंध्याचल के वनों में जाकर धन एकत्रित किया था। परिशिष्ट पर्वन से भी इस बात की पुष्टि होती है। अब यहाँ पे यदि और अधिक हम बात करें कि आखिर में चंद्रगुप्त मौर्य ने कौन से कार्य किए थे, जिस वजह से उस समय में जो है हम कह सकते हैं कि लगातार प्रयासों के बाद में चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा साम्राज्य की स्थापना की जा सकी थी। तो हम ये देखते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अन्य जितनी भी वहाँ पे जो रही थी छोटे छोटे जो राज्य थे, उनके साथ में संधियाँ भी की थी। चंद्रगुप्त ने अपनी जो स्थानीय निवासियों के बीच में भर्ती किए गए जितने भी सैनिक थे, उन्हीं तक सीमित नहीं रखा था, परंतु उसने अन्य राजाओं के साथ में मैत्रीपूर्ण संबंध जो हैं, उसने स्थापित करने का प्रयास किया था और साथ ही साथ उसने हिमालय के पर्वतक नामक राजा से मैत्रीपूर्ण संबंध भी स्थापित किया था। तो यहाँ पे ये हम दे सकते हैं कि धन प्राप्ति हेतु जो प्रयास किया गया था, इसकी जानकारी हमें महावंश टीका से भी प्राप्त होती है और चाणक्य के द्वारा प्रयास किया गया था कि कैसे अधिक से अधिक धन को जो है एकत्रित किया जा सके और इसी हेतु उन्होंने विंध्याचल के वन से जा करके जो है एकत्रित भी किया था धन और इसकी जानकारी हमें परिशिष्ट पर्वन से भी प्राप्त होती है। प्रयास ये भी किया गया था कि उस समय में जो है जनमत को प्राप्त किया जाए, जो कि बहुत ही आवश्यक होता है किसी भी शासक के लिए खुद को अपने आप को साम्राज्य में स्थापित करने के लिए। जिस समय हम ये देखते हैं कि सिकंदर द्वारा जिन राज्यों पर अधिकार उसके द्वारा प्राप्त कर लिया गया था, उसके पश्चात चाणक्य और चंद्रगुप्त ने स्थिति का लाभ उठाते हुए जितने भी क्षेत्र उस समय सिकंदर के अधीन रहे थे या जिनके साथ उसके मैत्रीपूर्ण संबंध रहे थे, सभी को अपने अधीन लेते हुए उन क्षेत्रों से भी जनमत प्राप्त करने का प्रयास किया था। यहाँ पे यदि हम बात करें चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो साम्राज्य निर्माण के विषय में तो सेल्यूकस के साथ जो उसका युद्ध हुआ था, ये काफी इंपॉर्टेंट है और ये 304 से 305 बीसी के मध्य में हुआ था। सिकंदर की मृत्यु 323 ईसा पूर्व में हो गई थी और इसके पश्चात हम देखते हैं कि उसके सेनापति सेल्यूकस ने शासन जो है वह करना प्रारंभ किया था। सेल्यूकस ने 305 ईसा पूर्व के लगभग भारत पर पुनः चढ़ाई की थी तथा सिंध तक आ पहुँचा था। ऐसा संकेत मिलता है कि सेल्यूकस युद्ध में पराजित हुआ था। सेल्यूकस ने सिकंदर द्वारा भारत में जीते हुए प्रदेशों को पुनः अपने अधीन करने का प्रयास किया था और इसी उद्देश्य से सेल्यूकस ने पहले बैक्टीरिया पर आक्रमण किया, जिसमें उसे हम देखते हैं कि सफलता मिली थी। इस सफलता से प्रोत्साहित होकर सेल्यूकस ने भारत पर भी आक्रमण किया था, किंतु भारत की अब तक जो राजनीतिक स्थिति थी वो पहले के जैसी नहीं रही थी और सिकंदर के आक्रमण के समय जो असंगठित नज़र आता था भारत, वो वैसा नहीं था, क्योंकि CHANDRAGUPTA MAURYA के अधीन अब भारत का शासन आ गया था। और जिस वजह से हम ये देखते हैं कि भारत जो पहले छोटे-छोटे राज्यों में विभक्त दिखता था, अब मौर्य साम्राज्य के अधीन राजनीतिक एकता के सूत्र में बंध चुका था, जिस वजह से जो सेल्यूकस और CHANDRAGUPTA MAURYA का एक सुसज्जित एवं सुसंगठित सेना से सामना हुआ था। अब क्योंकि सेल्यूकस जो है वो सामना करने के लिए तैयार नहीं था उस समय CHANDRAGUPTA MAURYA की जो सेना रही थी, तो वो विवशता जो है संधि के लिए तैयार हुआ था। और इसके संदर्भ में हमें स्ट्रेबो, जस्टिन और एपियान जो है उनके लेखों के द्वारा हमें जानकारी मिलती है कि दोनों के बीच में युद्ध हुआ था और इसके पश्चात जो है वो संधि हुई थी। अब संधि की शर्तें कौन-कौन सी रही थी, यदि उनकी हम बात करें तो हम देखते हैं कि सेल्यूकस ने एरियाना प्रदेश का विस्तृत भूभाग चंद्रगुप्त को दे दिया था। इसी प्रकार चंद्रगुप्त को एराकोसिया, जिसे हम कंधार के नाम से जानते हैं, पेरोपेमिसिडे जो है जिसे काबुल के नाम से जानते हैं, कंधार प्रदेश तथा एरिया जिसे हेरात कहा जाता है और गेड्रोसिया जिसे हम बलूचिस्तान के नाम से जानते हैं, ये सभी प्रदेश जो है और इसे कुछ जो है भूभाग उपहार स्वरूप दे दिए गए थे। चंद्रगुप्त ने सेल्यूकस को 500 हाथी जो है वह उपहार स्वरूप दिया था तथा सेल्यूकस की जो पुत्री है उसका विवाह किया गया था, जिसका नाम हेलेना है, उसका विवाह CHANDRAGUPTA MAURYA से हुआ था। इसकी जानकारी हमें एपियान से तथा मेगस्थनीज की जो पुस्तक है इंडिका, इससे हमें इसके विषय में जानकारी मिलती है। और साथ ही साथ हम ये भी जानते हैं कि संधि के अनुसार जो मेगस्थनीज रहा था उसे राजदूत के तौर पे CHANDRAGUPTA MAURYA के राज दरबार में छोड़ दिया गया था। CHANDRAGUPTA MAURYA के द्वारा पश्चिम भारत पर भी विजय प्राप्त करने का प्रयास किया गया था और इसकी जानकारी हमें रुद्रदमन के गिरनार अभिलेख से प्राप्त होती है, जो कि 150 बीसी के समय का है। हमें यहाँ पे जानकारी मिलती है कि CHANDRAGUPTA MAURYA का जो साम्राज्य है उसका विस्तार पश्चिम भारत में सौराष्ट्र, जिसे हम गुजरात का क्षेत्र मानते हैं, तक अधिकार कर लिया था। और उस समय उसने पुष्यगुप्त नामक एक राष्ट्रीय जो राज्यपाल था उसे उसकी नियुक्ति की गई थी और इसी राष्ट्रीय के द्वारा जो है, जिसका नाम पुष्यगुप्त है, सुदर्शन झील का निर्माण करवाया गया था। और यहाँ पे हम ये देखते हैं, इससे रिलेटेड हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है कि रुद्रदमन का अभिलेख जो है वो कहाँ का है, तो ये गिरनार अभिलेख है। डेट से रिलेटेड भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में, ये 150 बीसी होगा। पश्चिम भारत में कहाँ तक जो है एक्सपेंशन रहा था, चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य का तो यह सौराष्ट्र होगा। तथा जो है राष्ट्रीय का जो है नियुक्ति किया गया था चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा तो वह कौन था? तो उसका नाम यहाँ पे होगा पुष्यगुप्त। इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन हमेशा होता है एग्जाम्स में देखा गया है। और किसके द्वारा जो है सुदर्शन झील का निर्माण करवाया गया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के अधीन जो उसका राष्ट्रीय था पुष्यगुप्त, उसके द्वारा जो है सुदर्शन झील का निर्माण करवाया गया था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जितने भी फैक्ट्स यहाँ बताए गए हैं, अगर एग्जाम्स के कंटेक्स्ट में हम देखते हैं तो। इसके पश्चात यदि हम बात करें दक्षिण विजय के विषय में तो हम ये देखते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम वर्षों में दक्षिण विजय का प्रयास किया था। डॉक्टर राय चौधरी जो हैं, उनके अनुसार ये कहा गया है कि दक्कन पर भी उस समय जो है चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा विजय हासिल की गई थी तथा यहाँ पे ये कहा गया कि नंदों को पराजित करने के पश्चात चंद्रगुप्त मौर्य जो है वह दक्कन पर अपना विजय जो है हासिल करने का प्रयास किया गया था। दो तमिल लेखक थे उस समय के, मामुल नार और तनार। इनके द्वारा कहा गया है कि साम्राज्य जो है वह दक्षिण में पौड़ील पहाड़ तक तथा तिन्नेवेली ज़िले तक पहुँच गया था। अब यहाँ पे यदि हम बात करें संपूर्ण जो है साम्राज्य का जो एक्सपेंशन उसका या विस्तार चंद्रगुप्त मौर्य का कहाँ से कहाँ तक था तो हम ये देखते हैं कि ये पूर्व में बंगाल तक, पश्चिम में हिंदू कुश पर्वत पंजाब तक और दक्षिण में नर्मदा नदी तक ये एक्सपैंडेड रहा था। तो साम्राज्य जो हम कह सकते हैं अभी का जो संपूर्ण भारत है उत्तरी दिशा में, पश्चिम दिशा में और पूर्वी दिशा तथा नर्मदा जो नदी है वहाँ तक चंद्रगुप्त मौर्य का जो प्रशासन है या शासन जो है वहाँ तक उसका विस्तार हो गया था। जो रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं यदि हम इस स्लाइड के संदर्भ में बात करें तो यहाँ पे जो है पूछा ये जाता है जो तमिल लेखक के विषय में कि कौन से दो तमिल लेखक रहे हैं जिनके द्वारा जो है दक्षिण विजय के विषय में हमें जानकारी मिलती है, तो इसका आंसर होगा ममुलनार और तन्नार का। कौन से ज़िले तक रहा था, तो तिन्नेवेली ज़िले तक जो है एक्सपेंशन रहा था चंद्रगुप्त मौर्य का। और यदि हम बात करें कि चंद्रगुप्त मौर्य का जो है एक्सपेंशन कहाँ तक साउथ में रहा था, तो इसका आंसर यहाँ पे नर्मदा नदी होगा। इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं एग्जाम में, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसी के साथ अपने इस चर्चा को यहाँ पे विराम देती हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों से चंद्रगुप्त मौर्य के प्रशासनिक प्रणाली तथा उसके द्वारा अन्य जितने कार्य किए गए थे उसकी चर्चा करूँगी। यदि आप लोगों को मेरे ये वीडियो चंद्रगुप्त मौर्य के संदर्भ में पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और शेयर करें तथा मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, stay connected.